डियर स्टूडेंट्स, ये English tips का एक शॉर्ट वीडियो है और ये grammar के रूल से आपको बताया जाएगा। ये वीडियो देखने के पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए और ऑल को भी दबा दीजिए और ये वीडियो आप अंत तक जरूर देखेंगे। इसमें एक वर्ड देखिए, पुअर लिखा हुआ है सबसे ऊपर, सेंटेंस है, उसके बाद पुअर्स आर सैड और ये काटा हुआ है, इसका मतलब है कि ये रॉन्ग सेंटेंस है। यहाँ पे देखिएगा तो रिच वर्ड भी लिखा हुआ है, रिच वर्ड है यहाँ पे देखिए पुअर्स आर सैड, ठीक है। बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं कि पुअर में एस लगा देते हैं, बहुत सारे रिच, बहुत से रिच को बोलना होता है एस लगा देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता क्योंकि हम सिंगुलर और प्लूरल सिर्फ नाउन का करते हैं, एडजेक्टिव का कोई सिंगुलर प्लूरल नहीं होता। इसलिए जो है हम कभी भी किसी एडजेक्टिव में जो है ऐसा यू एस फॉर्म नहीं लगाएंगे, मतलब उसका प्लूरल नहीं करेंगे। यहाँ देखिए लिखा हुआ है never use plural form of any adjective, तो किसी भी एडजेक्टिव का प्लूरल फॉर्म नहीं करेंगे। नीचे सेंटेंस देखिए, the poor are happy the rich are. अगर इसको सेंटेंस फॉर्म में लिखना ही है, जैसे the poor, तो हम पुअर अगर नाउन फॉर्म में लिखेंगे तो द लिखेंगे और उसके बाद आर लिखेंगे और उसी तरह से एक सेंटेंस बनाते हैं, the poor are happy the rich are happy, इसी तरह से सेंटेंस बनाते हैं। देखिए सेकेंड वर्ड जो है एक मैरी है। जनरली जब हम मैरी के साथ सेंटेंस बनाते हैं तो हिंदी में हम क्या कहते हैं, उसकी शादी किसी के साथ हो गई। ये सेंटेंस है राजू मैरिड विथ रतिया, तो हम विथ का यूज करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, मैरी के साथ विथ का यूज नहीं करते हैं। तो फिर मैरी से सेंटेंस कैसे बनाएंगे? देखिए राजू मैरिड रतिया, अगर एक्टिव का हम यूज करते हैं तो यहाँ पे कोई भी प्रीपोजिशन नहीं होगा, मैरी का मतलब ही होता है किसी के साथ साथ। लेकिन अगर पैसिव में हम सेंटेंस बनाएंगे तब हम जो है यहाँ पे टू का यूज करते हैं, जैसे राजू मैरिड टू रदिया, यहाँ पे is Raju is married to Radia, passive में टू का यूज करते हैं और एक्टिव में कोई कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं करते हैं, लेकिन विथ मैरी में कभी नहीं लगता। लेकिन हिंदी के कारण कभी-कभी हम लोग से ये मिस्टेक हो जाती है। आपके सामने दो एक सेंटेंस है, आप देखिए, he is going to church और he is going to the church. यहाँ द लिखा हुआ है, यहाँ द नहीं लिखा। इसका मतलब क्या है? इसका दोनों सेंटेंस करेक्ट है। इसका मीनिंग ये है कि अगर चर्च में, जिस चर्च पर्पस के लिए चर्च बना हुआ है, मतलब प्रेयर करने के लिए, अगर उसी में जा रहे, उसी के लिए जा रहे हैं, तब आप द नहीं लिखे। लेकिन और पर्पस, मान लो इलेक्ट्रीशियन जा रहा है, कोई वर्क, वर्क करने जा रहा है, तो वो द का यूज करता है। इसी तरह से he is going to school, he is going to the school. अब द स्कूल है और विदाउट द स्कूल है। अगर स्टूडेंट स्कूल जा रहा है, कोई भी कॉलेज वगैरह, कोई भी इंस्टीट्यूशन स्टूडेंट जा रहा है, तब उसमें द का यूज नहीं होता। लेकिन अगर कोई मिलने जा रहा है तब द यूज होता है।
ये नीचे जो वर्ड लिखे हुए इस वजह से हॉस्पिटल में पेशेंट है, हॉस्पिटलाइज ही एडमिटेड इन हॉस्पिटल, तो ये है टेम्पल में है, स्कूल, बेड, मार्केट, प्रिजन, ये सब उसी पर्पस का यूज होता है, तो उसमें द का हम यूज नहीं करते। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए जो फोर्थ है, ये है अ Lata, she is a Lata Mangeshkar, अ लिखा हुआ है और ये नेम के पहले आर्टिकल यूज है। इसका मतलब क्या है कि ये क्वालिटी होती है, article before proper noun presents quality. ये प्रॉपर नाउन के पहले आर्टिकल नहीं होता और यही लता मंगेशकर नहीं है, किसी और को उसी की तरह कहा जा रहा है तब उसी तरह से यूज होता है। जैसे our country needs a Sardar Patel, यहाँ देखिए अ सरदार पटेल लिखा, अ लिखा मतलब उन्हीं की क्वालिटी की तरह कोई आदमी चाहिए। तो किसी भी नेम के पहले आर्टिकल लगता है, इसका मतलब वो पर्सन नहीं होता, उस पर्सन का क्वालिटी होता है। और thanks a lot for watching the video.